Hello friends, welcome to career Jyoti education. आज के इस वीडियो में हम देखेंगे RAM क्या है। इस शब्द से लगभग सभी स्मार्टफोन यूज़ करने वाले लोग परिचित हैं। जब आप नया Mobile लेने जाते हो तो आपको मन में ही यही सवाल रहता है, आपको कितनी RAM वाला Mobile चाहिए, जिससे आपको आगे चलकर Mobile में कोई परेशानी सामने नहीं आए। RAM की बात करें तो यह COMPUTER हो या Mobile, सभी डिवाइस में बेहद महत्वपूर्ण चीज़ है, क्योंकि इसके कारण ही कोई भी डिवाइस बेहतर काम करती है। अगर आप भी नहीं जानते हैं तो हम आपको बताने वाले हैं RAM क्या होती है और आपके Mobile या COMPUTER में कितनी RAM होनी चाहिए। तो आइए जानते हैं कि RAM क्या होता है। आपको बता दें कि RAM की फुल फॉर्म है रैंडम एक्सेस मेमोरी होती है। तो इसकी फुल फॉर्म से तो RAM के बारे में कुछ भी पता नहीं चल रहा है, लेकिन इसे एक साधारण उदाहरण के ज़रिए समझेंगे। मान लीजिए आप किसी ऑफिस में बैठे हुए हैं और आपको काम करने के लिए एक फ़ाइल चाहिए होगी और फ़ाइल किसी दूसरे कमरे में रखी हुई है। तो जब आपको काम करना है तो आप उस फाइल को दूसरे कमरे से लेने जाएंगे और डेस्क पर रखकर उस फाइल पर काम करने लग जाएंगे। एक समय ऐसा आता है जब आपको एक साथ बहुत काम करने होते हैं और इसके लिए आपको बहुत सारी फाइल की ज़रूरत पड़ेगी। तो आप इस ज़्यादा काम कर इससे ज़्यादा काम करने के लिए आपको ज़्यादा फाइल रखने के लिए बड़े डेस्क की ज़रूरत पड़ेगी। जब आपको कोई भी काम करना होगा तो आप डेस्क से उसकी फ़ाइल उठाकर करने लग जाएंगे। जब आपको काम ख़त्म हो जाएगा तो आप वापस उन सारी फाइल वापस उसी कमरे में रख देंगे। Mobile या COMPUTER में RAM भी कुछ इसी तरह से काम करती हैं। जो फाइल वाला दूसरा कमरा है उसे आप इंटरनल मेमोरी मान सकते हैं, जिससे आपकी सारी फाइल या ऐप है और जो डेस्क है वो आपकी RAM होगी जिस पर आप काम करते हैं। तो यहाँ इसका काम आपके आदेशानुसार किसी ऐप को लाकर उसे रन करना है। चूँकि किसी ऐप को ओपन होने में चंद सेकंड समय लगता है, ये इसलिए होता है कि क्योंकि RAM की स्पीड बहुत फास्ट होती है।
आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एक जी बी RAM को बनाने में उतना खर्च आता है जितना कि सोलह जी बी RAM के बनाने में खर्च लगता है। सीपीयू को जो फाइल चाहिए होती है, RAM उन्हें जल्दी से जल्दी भेजने का काम करती है। जब आप किसी गेम को इंस्टॉल करते हैं तो वह RAM में इंस्टॉल नहीं बल्कि वह फ़ोन के इंटरनल मेमोरी में इंस्टॉल होते हैं। जब उस गेम पर आप क्लिक करके उसे ओपन करते हैं तो वह रन करने के लिए फ़ोन की मेमोरी जैसे RAM पर RAM का यूज़ करती है। RAM का काम सीपीयू से इंफॉर्मेशन, सीपीयू और RAM आपस में एक दूसरे को इंफॉर्मेशन आदान प्रदान करते हैं। लेकिन जब आपके COMPUTER या Mobile की RAM कम होती है और आप कोई ऐसी बड़ी ऐप को ओपन करते हैं तो उस टाइम में आपका Mobile हैंग होने लगता है, क्योंकि आपकी सीपीयू इंफॉर्मेशन दे रही है लेकिन RAM जो है उसको अब इंफॉर्मेशन को उतनी अच्छी तरीक़ों से वापस रिटर्न नहीं कर पाती है, जिसके वजह से आपका Mobile हैंग होता है। इसलिए जब भी आप कोई भी डिवाइस ख़रीदने जाते हैं या Mobile या लैपटॉप या COMPUTER, तो वहाँ पे RAM का बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल होता है। तो आप RAM को चेक कर सकते हैं, RAM को देख सकते हैं कि कितना RAM का COMPUTER मुझे लेना चाहिए, कितना RAM का Mobile मुझे लेना चाहिए। तो
हमारी channel career Jyoti education computer institute को अभी तक subscribe नहीं किया है तो subscribe बटन पे क्लिक करके आप इसको subscribe कर लीजिए और इसके साथ साथ में आप bell icon को प्रेस कर दीजिए ताकि इसी तरह की latest video आपको मिल सके सबसे पहले, जो बिल्कुल फ्री है।